नमश्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बेश अकीश और 22 मही के आपकी राशी के महाराशी फल के बारे में शबसे पहले दोस्तों जिनका भी यश में बड़े हैं या फिर एनिवर्सरी हैं आप शबी को मरत्र पशे धेर शारी शूप काम नाएं आप दिन्दुगनी रात चौगनी तरीके करें तो ऐदोस्तों से कही शाथ बात करते हैं यश में ग्राउं के तिदिक एश होंगी क्या क क्या योग बनेंगे और इन शबीक श्राप की राश्य पर क्या होगा किन किन्ट यह को लेकर एश में आपको श्रावदनेना होगा और आगर कौन-कौन से कारी आपके लिए भागी शलिऊंगे यश में आपका लब-लाइब किशा रहेगा स्वास्त किसा रहेगा दोस्तों वीडियो को मिशना करें और शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें वीडियो के अंत में बहुत ही अच्छे उपाए हैं जिनिया आप करके इंदनों को और भी लाबकारी बना पाएंगे उशे पहले दोसों अगर आप चैनल पर नहीं हैं तो दोस्तों चैनल को भी सब्क् दिन योग की बात करें तो यह घात नाम का योग रहेगा उश्की प्राइद इन वागी दिन शुक्रवार का दिन में अच्छत रहेगा दोस्तों इन आपको भी जो गये हुए बज्य नाम का शूब ऋगए और यह भी आपके लिए बहुत लाबकारियों राव कलकरशा में दिन सुबह के 10 बचकर 44 मेंट से लेकर दोपार के 12 बचकर 23 मेंट रहेगा दोस्तों चन्रमाइज दिन श्रिंग राशी को प्रांच वे करने राशी में शरचार कर जाएंगे दोस्तों आकरी दिन 22 माई की बात के तो शनी वार का दिन होगा शनी देप का दिन होगा दस में तिती और उत्रा फालवनी नाम का ज़िन नचतर हो जाएगा योग जो है इस दिन स्रवार्शी दिन आम का शुबह रहने वाले हैं और आकरी दिन में बहुत ही महत पून योग है राव कलकेशों में शुबा के 9 बचकर 5 मेंट से लिए कर शुबा के 10 बचकर 44 मेंट रहेगा और चनरमा इस दिन भी करने राशी पर ही संचार करेंगे तो यह दोस्तों बात करते हैं ती इंदनों की जो गरहन अचेतों किस्तिती है वह दोस्तों इंदनों में बेद्यार्थी अपना अभ्यास जो है सफलता पुरुवक कर सकेंगे उत्सा तथा स्वास्त यसमे जो है बनी रहेगी नए कारियों की आरम के लिए दिन शुब है वह दोस्तों इंदनों में अगर आपकी नेगेटिव को लेकर बात करें तो यह जो आपके लिए शमे होंगे इंदनों में भूमी भवन सम्मनित विवादों में आपको फंस सकते हैं यसमी इनका आपको शामना करना पड़ेगा परिश्रम की यसमे जो अधिक्ता होगी यात्रा में आपको कश्च हो सकता है कारुब़र में इंदनों उतर चड़ाव की शम्मावना है वह हैं दोस्तों इंदनों में न्यालिन कारियों में उल्जणों का शामना करना पड़ेगा नोकरी में दोड़ भाग की अधिकता यश में जो है रहेगी वहीं दोस्तों इंदरों में आपके लिए जो समय होंगे वहीं शाइक परिजिना के विश्तार का समय हो सकता है आप अपने किरेटवी आइडिया से कुछ अच्छा लाप कमाने की इस्तिती में यश में रहेंगी इन दोनों में ख्याती मिलने के जो है बहुत अच्छा योग बन रहा है दोस्तों कुछ लोगों को अपने किसी खास मित्र के जरिये नया जौब या फिर बिजनेस का उफर मिल सकता है यह जो समय होंगे आपके लिए आपके लिए काफी लाप प्रस्त में होगा आपको वजन के काम करने का लिए थोड़ा साधनी बरती चाहिए जैसे कि आप अपने शरिष ज़रा वजन अगर अपने उपर लेते हैं तो दोस्तों इनमें आपको साधनी बरती चाहिए इने कामों को आपको नहीं करना चाहिए साधनी दोस्तों यह जो आपके लिए शमय होंगे अगर आपकी करेर को लकर बात करें तो करियर के लिए आसे ये दिन अच्छा रहेगा आपके काम या समय असानी से पूरी हो सकती है दोस्तों इन दुनों में जमिन जादात की मामलों में पढ़ने से आप बचें अन्य था कानूनी बिवाद में आप हो सकते हैं आपका वयवार जो है आपको आपका पार्टनर जो है उसका मन खुश कर देगा तरक्की के नए मारगयश में खुलेंगे वही दोस्तों इन दुनों में गर आपकी लवलाईप को लोकर बात कें तो ये जो आपके लिए शमय होंगे इन दुनों में आप जिसके साथ एक बार जूड़ जाएं समझिए आज जीवन उसका साथ देने वाले हैं किसी भी हाल में अपने साथी से दूरी बना कर नहीं रख सकते जिसके भी साथ वे भानोदों रूप से जूड़ते हैं उनके प्रतिवे हमेशा मेंदार रहेंगे और उनके बिना अपने जीवन को कुछ नहीं मानेंगे दोस्तों यश्र में यह जो आपके लिए दिन होंगे इन दुनों में आपको जो है अपने जीवन साथी से पूरा समर्थन और सहयोग मिल सकता है स्वास के घर बात करें तो इन दुनों में आप आपका श्वास की मामले में जो समय होंगे आपको जो है सिथारों का साथ मिल सकता है इन दुनों में आपको अत्यदिक काम का बोज की कारण जो है ठकान का भी अनुगा होगा लेकिन सिथारों के साथ की कारण आप उन कामों को करेंगे लेकिन थकान मसूर होगा थकान किसी का भी रोग उत्पत्ती के कारण बन सकती है इसका आप खास ध्यान रखें इसलिए दोस्तों किसी काम के बीच में अराम के लिए जो है समय आप अवश्च निकालें दोस्तों इसमें आपका भागेशाली रंग रहेगा सिल्वर और भागेशाली अंक रहेगा आठ वह दोस्तों इंदरों में गिनेश जी की दिरिश्टी से ये जो आपके लिए शमय होंगे थोड़ा कठनाई भरा समय होगा नोकरी वयशाय में आपको कोई बाधा या पिर तकलीब नहीं होगी परन्तु माता पिता के साथ जो है मध्विद होने की पूरिश है अधा दोस्तों गिनेश जी माता पिता की विचारों के शाथ अनुकुल होने तथा समयधारी वहवार अपनाने की सलह देती है दोस्तों इन दोनों में आपकी वितिति यानि धन को लेकर बात करें तो दोस्तों यश में आपकी प्रोफेशनल लाइफ जो है बहुत ही डिमांडिक होगी इसलिए कुछ कठेन चुनोतियों के लिए आप यश में तैयार हो जाए मिटिंग में भाग लेने से आपको यश में बचने की कोशिश करनी चाहिए क्योंकि वे जो समय होंगे वे आपको अधिक घबरहाट देंगी संगर्च से बचने के लिए आपको दबाब में सांत रहने की जर्द होगी इसा गिनेजी का सुझाव है वहीं दोस्तों इन दोनों में अगर आपकी पारिवरिक जीवन की बात करें तो यह जो आपके लिए शमय होंगे पिरिजनों से अधिक उम्मिद आप कर सकते हैं लेकिन गिनेजी आपको प्यार की मोर्चिप पर और सत दिन की उम्मिद कराते हैं दोस्तों इसे में आपको जो है सावधनाना होगा ताकि आपके शब्द आपके पीरिक को चोटनों दे सुनक्चित करें कि आप जो कर रहे हैं आंकार आपकी दिमाग पर शासन नहीं करें और जो है नहीं आपकी रिष्टों को भी या प्रवाइद करें वहीं दोस्तों इंदों में अगर आपकी आर्थिक स्थे की बात करें तो यह जो आपके लिए शमय होंगे जो आपको कोई भारी खर्च का संकेत नहीं मिल रहा है आप यह जो समय होंगे इन दिनों में फाइनेंसियल मोजबुति को लेकर चिंतित रह सकते हैं यदि आप पार् स्थेवर जिवन में भी संतुष्टी मिलेगी ओफिस में आपके जो काम हैं अच्छी तरह से होगी और उन्हें शारना भी के जाएगी यह जो है दोस्तों समय आपको और अधिक काम करने के लिए प्रिरिद करेगा कुल मिलाकर आपको चार ओर जग यसमें खुशियां ही बचें यह जो समय होंगे पारिवरिक आयजन में आप सभी के ध्यान का केंदर रहेंगे प्यार एक ऐसा जज़बा है जिसे नौशिर्फ महसुस किया जाना चाहिए बलकि अपने पीरी के साथ माटना भी चाहिए अचाना कि यह जो समय होंगे आपके लिए काम से छूटी ल सबसे अच्छा घटना थी दोस्तों शमय मूफ्त जरूर है पर बेकिस्मती भी है इसलिए अपने अधूर्य कारियों को निप्टा कर आप बने आने वाले दिनों के लिए जो है चिंता मुक्त हो सकते हैं दोस्तों इंदरों में आपके लिए जो समय होंगे लंगड़े अप तोड़की के बारे में दोस्तों आप इन टोड़के को अपने जोन में शुकी रहने के लिए अपना सकती हैं दोस्तों ब्रश्पतिवार या फिर मंगलवार को साथ गांठ हल दी थोड़ा सा गुड इसके चाथ पीपल का एक टुकड़ा इन सब को मिला कर पोटली में प्रश्पति की नोकरी अथवा विवेपार में रुकावट आ जाती है दिखाय देने वाले कारण बहुत होते हैं लेकिन दोस्तों कहीं ने कहीं इन कारणों की पिछे गरहों का परवा होता है गरहों का अनुकुल होने पर जिवन में सबी कार्य बंते चले जाते हैं गर धोकर उसे दोस्तों धीप दुब दिखाकर उसे जहां अपनी दुकान पर बेढ़ते हैं उस पर आशन की नीचे रख दें दोस्तों इसकरिया को साथ सनिवार तक करें जैसे ही साथ सनिवार हो जाती हैं तो आप इसी सभी पत्यों को लेकर किसी चौराय और पानी में बहा द करें और शाथी दोस्तों और इसी अधिक जानकारियों के लिए आप मारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो को अधिक से दिख लाइक करें शियर करें धन्यवाद